नमबर एक आल राउंडर की लब स्टोरी पत्नी के लिए में दान में बिजनेस को दुना नमस्कार दुनिया की नमबर एक आल राउंडर शाकिप उलहसन ने अपने इलको नौमा खेल से वेस्टिंडिस को चारों खाने चित कर दिया सो बार वो खेले गई वर्ड कप मुकाबले में रेस्टिंडिस ने पहले बल्ले वाजी करते हो गए 322 रनों का लक्षी रखा जवाब में बांगलादेश की टीम ले शाकिप उलहसन की धमाकेदार नवाद 124 रनों की पारी के मद्धौरत अक्तारिस दशवरत तीन ओवर में ही जीत हांसे कर ली रिकेट के मैदान पर गेंवाजी की वक्या उधेरने वाले शाकिप की लव लाइफ भी किसी फिल्मी स्टोरी से कम नहीं है शाकिप की पत्नी उमी एमाच शीशियर अपनी खूब सूरिती के कारण सूथ्यों में रहती है कम ही लोगों को पता होगा कि जिस इंगलैंड में हो रहे वर्ड कप में शाकिप अपने बल्ले से आग उबर रहे हैं उनकी लव स्टोरी में वी वही शूड़ हुई थी शाकिप की पत्नी उस समय सबसे ज़ादा चर्चा भी आई जब 12-14 में भारत मांगला देशिश मैच के दुराण एक वीजरस मैन की बेटे ने उनके साथ बद्स लूपी की थी मीर पूर्स दिद नैशनल क्रिकेट स्ट्रेडियों गैल्टी में 15 जून को भारत की खिलाब फोर रहे मैच के दुराण शाकिप की वाइप उमी एहमद शीशीर के साथ कथित तौर पर जोन उत्फिडन हुआ था जैसे ही ये खबर शाकिप को पता चली तो शाकिप पर पहुचे यहां उन्होंने वाइप के साथ ऐसी हर्कत करने वाले रह्मान नामत बिजनेसमेन की जंपर पिटाई कर दी इसके बार रह्मान को लिफतार कर लिया गया था जानकरे के मताविक उमी एमद शीशर बंगलादेशी अमेरिकन है उमी जब दस साल की थी तभी उनके माता अमेरिका चले गए थी दुनिया के सबसे खतरनाथ और रांडर शाकिप उलहसर और उमी एमद ने तब लफ्स मेरिश की है इन दोनों की लफ्स चोर इंग लैंड मे शाकिप की मुलाकार कुमी से हुई थी शाकिप यहां कांटी क्रिकेट खेल गए थे, शाकिप यहां कांटी क्रिकेट खेले गए थे और उसी दोरान उमी भी यहां चुतिया मनाने पहुँची थी उम्मी और शाकिव दोनों एक वोटल में ठहरे थे इसी दोरान दोनों की मुलाकाद हुए और ये मुलाकाद प्यार भी बदल दे उम्मी और शाकिव की मुलाकाद हुए दस में हुई थी दो साल देट करने के बाद 2012 में दोनों ने शादी के बंदन में बद गए उमी पांच भाईयों और एक पहन में सबसे छोटी है शाकिप उलहसन और उमी की शादी 12 दिसंबर 2012 को हुई थी उमी आई पेल के वी कई मैचों में नजर आ चुकी है उमी भूमने फिरने की काफी शुकीन है उन्हें पार्टी की शुकीन भी माना जाता है अमी का अंदाज है रहें से हैं बिल्कुल मॉडल्स जाता होता है उन्होंने अमेरिका की मिनो सेटा यूनिवर्स्टी से इंजिनेरिंग की है सोवार को विडिस ने पहले बल्ले बाजी करते हुए थाइंपॉप इन इवन लूइस और शिम और शिम्रें लिटमेर के टेच पचास रोनों के दम पर बंगलादेश के साम में 322 रहने के लक्षा रखा विडिस के ये वाजी कॉम में है और यहीं देखते हुए बंगलादेश की जीत के संभावनाय कम लग रही थी लेकिन बंगलादेश के चिर्फ 40.3 ओवरों में 3 विकेट खोड़कर लक्षय हासिल कर लिया शाकिवनी शुरू से एक शोर पकड़े रखा और बेतरी नवाद 124 रनों की पारी खेल अपनी टीम को इस विशुप कप में दूसरी जी दिलाई ये विशुप कप में किसी भी टीम द्वारा रनों का पीछा करने हुटरी पीछा करते हुए हासिल की गई दूसरी सबसे करके हुटाएं लाइक को शिए जरूर की जो और आगे भी ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि हम हार जोच ऐसी खबरें आपके लिए लाते रहते हैं धन्यवार